Hello students, last class में हमने simple interest पे कुछ क्वेश्चंस किए थे। Let's continue with some more questions. देखिए इसमें आपको दे रखा है if a sum of money becomes rupees 4000 in 2 years। ठीक है, कोई सम है आपके पास जो कि 4000 हो रहा है 2 इयर्स में। आगे rupees 5500 in 4 years 6 months at the same rate of simple interest per annum। और आपसे क्या पूछा है, you have to find the rate of simple interest। देखिए कोई सम है, मान लीजिए कोई भी सम है P, ठीक है, it is becoming 4000 in 2 years, okay, and rupees 5500 in 4 years 6 months, in 4 years 6 months, okay। और आपको दे रखा है रेट सेम है और आपको क्या फाइंड करना है, then find the rate of simple interest। बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए ये प्रिंसिपल है, ये मान लेता हूं मैं first amount, this is your second amount, ठीक है। 4000 से देखिए अगर मैं एज्यूम कर लेता हूं, मान लीजिए कि ये आपका, मान लीजिए let's say this is your principal, ठीक है, और यहाँ पे अगर ये प्रिंसिपल है और जो सेकंड प्रिंसिपल आपको दे रखा है, सेकंड जो अमाउंट दे रखा है आपको 5500 दे रखा है, ये कितने दिन बाद हुआ, 2 years 6 months, 2.5 years you can say। 4000 से 5500 होने में इस अमाउंट को कितना टाइम लगा, 2.5 इयर्स, ठीक है। और अगर मैं simple interest कैलकुलेट करता हूँ, 2.5 इयर्स में कितना interest आपको मिलेगा अगर आप 4000 दे देते हैं किसी को, तो for 2.5 years at some rate 4000 से अमाउंट कितना हो गया 5500, कितना interest आपके पास आया 1500। ये क्या है आपका SI for 5/2 years, okay, this is your SI for 5/2 years, okay. So simple interest for 1 year क्या आ जाएगा, simple interest for 1 year क्या आएगा, 5/1500 into 2/5, okay। तो simple interest for 1 year कितना आ गया, 600 आ गया, ठीक है। आपने क्या एज्यूम किया था, देखिए आपने ये जो 2 इयर्स बाद वाला जो अमाउंट है वो आपने एज्यूम किया था प्रिंसिपल, ठीक है। कभी कभी आप जैसे कि सपोज इमेजिन करते हैं तो अपने आप को मान लीजिए किसी स्टेज पे एज्यूम कर लेते हैं, suppose that if I were PM, I were CM, ठीक है। उसके बाद कुछ देर बाद जब नॉर्मल हो जाते हैं आप, all your thoughts go away, तो आप जो थे you remain same, ठीक है। तो इसको मैंने एज्यूम किया था प्रिंसिपल, और आपका प्रिंसिपल ओरिजिनल क्या था, जो था वही रहेगा। 600 आपका क्या है, SI for 1 year. और ये प्रिंसिपल, this principal, देखिए ये जो प्रिंसिपल है, इस प्रिंसिपल से 4000 अमाउंट बनने में कितना टाइम लगा, 2 इयर्स का। एक ईयर का SI कितना है, 600, और आपको पता है simple interest is is same, that's why it is simple. तो 4000 में आप क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे, 1200 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो क्या आ जाएगा आपके पास, 4000 में 1200 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, you will get the principal. कितना आया, 2800, 2800, ठीक है। और आपका simple interest for 1 year कितना है, 600 रुपीज, आपको पता है। देखिए तो रेट ऑफ interest क्या आ जाएगा, 600 बाय इंटू 100 कर दीजिए, ठीक है। ये क्या आ जाएगा, रेट ऑफ interest, ठीक है। देखिए 100 100 काट दीजिए, 600 बाय 28 आ रहा है। इसको क्या करेंगे, देखिए अगर मैं 4 से काटता हूं तो 4 इंटू 150, 4 7 150 बाय 7, ठीक है। देखिए कैलकुलेशन इजी है, 140 अगर ऊपर होता तो क्या होता, 20 टाइम्स कटता, ठीक है। और 7 और ऐड कर दीजिए, 147, 21 टाइम्स 21, 3/7%, ओके, 21 3/7%, ठीक है। This is your answer. Okay, let's see next question. देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है the amount on the certain sum of money in 6 years at the rate of interest 7.5% per annum is rupees 11600. What will be the amount on the same sum at 10% per annum for 6 years? देखिए ऐसा एक क्वेश्चन शायद लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था, जिसमें मैंने आपको I ask you to answer that question in the comment box. Okay, ये वाला मैं करवा देता हूँ। देखिए इसमें आपको दे रखा है, अमाउंट दे रखा है आपको, amount on a certain sum of money in 6 years at the rate of 7.5% per annum. देखिए आपको एक चीज पता होगी, देखिए simple interest में जैसा कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, rate into time percent, rate into time percent of किसका, प्रिंसिपल का, यही क्या आता है आपका simple interest. ओके, यही simple interest होता है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, अमाउंट दे रखा है। अमाउंट आपको कब मिलेगा, जब आप प्रिंसिपल में interest ऐड करेंगे तब आपको अमाउंट मिलेगा। ये जो अमाउंट आपको दे रखा है 11600, ठीक है, ये किसके इक्वल होगा, मान लीजिए प्रिंसिपल पी है, P plus interest, simple interest, ठीक है। अब देखिए पहले फर्स्ट लाइन में, फर्स्ट केस में जो आपको simple interest क्या दे रखा है, रेट कितना दे रखा है 7.5% and you have been given time period 6 years। तो 7.5 इंटू 6 कितना होगा, इंटू 6% कितना आ जाएगा, 6 7 42 एंड हाफ कर दीजिए 6 का 45%। P plus 45% of principal, ठीक है। और ये जो प्रिंसिपल है ये क्या है, ये 100% है ना अपने आप का। देखिए ये 45% of principal plus principal, ठीक है। और ये जो प्रिंसिपल है 100% है अपने आप में, तो टोटल कितना अमाउंट कितना आ जाएगा, 140। Can I say this amount is equivalent to 145% of the principal, 11600, ठीक है। यहाँ से प्रिंसिपल आप निकाल सकते हैं, you can find the principal very easily, ठीक है। लेकिन मैं अभी नहीं कैलकुलेट करूंगा, क्यों? आगे देखिए आपको क्या निकालना है। What will be the amount on the same sum at 10% per annum for 6 years? At 10% per annum for 6 years. अब देखिए इस केस में आपको अमाउंट निकालना है। What will the amount on the same sum 10% per annum? Amount क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस, इस केस में principal plus rate into time percent of principal, ठीक है। पी तो एज it is रखिए, इस केस में आपको सेकंड वाले केस में 10% रेट दे रखा है and you have been given time period equal to 6 years, तो आपका 60% ऑफ पी प्लस पी यही आ जाएगा अमाउंट, ठीक है। देखिए 60% of principal plus 100% of principal कितना हुआ, 160% ऑफ प्रिंसिपल, 160% ऑफ पी यही आ जाएगा आपका क्या amount which you have to find in this question, ठीक है। और आपको पता है 145% प्रिंसिपल का इसके इक्वल है और 160% आपको निकालना है, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, देखिए अगर यहाँ पे 125% है, सपोज let's say suppose यहाँ पे आपका आ जाता 35% ऑफ प्रिंसिपल या फिर 290% ऑफ प्रिंसिपल, तो मैं क्या करता इस अमाउंट को जस्ट ट्वाइस कर देता, ठीक है। अब आप निकाल सकते हैं, you can find it very easily. Just unitary method देखिए 145% इसके इक्वल है, आपको 160% चाहिए। 160 को देखिए या तो मैं स्प्लिट करके कर लूँ, 15 का मल्टीपल बन रहा है नहीं, अच्छा आंसर अप्रोक्सीमेशन से भी आ जाएगा आपका, ऐसे कर लीजिए या तो पूरा पूरा कर लीजिए, डजेंट मैटर। देखिए 11600 बाय 145%, 145% है ऑफ प्रिंसिपल, ऊपर आप मल्टीप्लाई करोगे, अच्छा मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा, बाय 145% ये प्रिंसिपल आ रहा है, ठीक है। और आपको इसका प्रिंसिपल का 160% निकालना है, तो ऊपर मैं 160 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, जस्ट that. देखिए 160 बाय 145 11600, देखो ये आ रहा है 11600 इंटू 160 बाय 145। अब इसको अगर मैं 5 से अगर देखिए ऊपर क्या है 160, नीचे क्या है 145, तो जो भी आपका आंसर आएगा 11600 से ज़्यादा ही आएगा, क्योंकि ये फ्रैक्शन देखिए आप यहाँ पे 140 and this is your 160, तो 1.1 पॉइंट, बाकी कितना बचेगा 15 बचेगा, 15, तो 1.1 समथिंग आएगा, ठीक है। तो जो भी आपका आंसर होना चाहिए पूरा मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा। यहाँ पे क्या है 11,600, इससे थोड़ा सा बड़ा, स्लाइट, वेरी स्लाइट, ठीक है। देखिए 11,600 और 11,600, और आप देखें बिल्कुल क्लोज देखें तो आपको दिख रहा होगा सबसे ज़्यादा क्लोज इसके 11,600 के कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको सबसे close, 1220, this is the only option which you have. अच्छा, इस केस में as the options are very close तो एक बार निकाल लीजिए, कोई बात नहीं। अगर आप 5 से इसको कैंसिल करते हैं ऊपर नीचे, तो नीचे क्या आ जाएगा 20 टाइम्स 500, 45 बचा 29, ऊपर क्या आएगा 12 एंड 20 32, वो पूरा कट गया, 1164 टाइम्स कटेगा इससे, ठीक है। अब मैं पूरा कैलकुलेट नहीं करूंगा, just I got my answer. 4 into 30 कितना होता है 120, 4 इंटू 2 8, कितना आ जाएगा 128। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। Okay, so this is the way how you can solve this type of question if it comes in your exam. देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाटा, थोड़ा सा मैं कहूँगा कि थोड़ा सा डाटा अच्छा नहीं था। अगर डाटा आपको बहुत, अगर डाटा मान लीजिए यहाँ पे आ रहा है 145% ऑफ प्रिंसिपल, ठीक है, इसका 3 टाइम्स आ जाता, सपोज let's say इसका 3 टाइम्स आ जाता तो 435% आता, ठीक है। तो मैं जस्ट इसको, ये जो था 11600, इसका जस्ट थ्राइस करता। और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस देखने को आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको पेन नहीं चलाना, you have to just use your mind, okay, you have to do smartly, you have to act smart as well. The difference between the simple interest received from two different sources on rupees 1500 for 3 years is 13.5, ठीक है। देखिए 1500 सपोज आपके पास है, सपोज you are lucky, आपके पास है 1500, आपने अपने दो फ्रेंड्स को दिए, ठीक है, और let's say आपका कोई बहुत ही खास है तो उसको आप कम interest पे दे रहे हैं, you are giving 1500 to him at very lower interest. और मान लीजिए कोई ऐसे ही है जस्ट लाइक फ्रेंड, तो उसको आप थोड़ा सा रिलेटिवली हायर interest पे 1500 मनी दे रहे हैं, 1500 आपके पास है, उसको थोड़ा सा ज़्यादा रेट ऑफ interest पे आप दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद 3 साल के बाद जो आपको अपने दोनों फ्रेंड्स से जो interest मिला, ठीक है, उसका डिफरेंस आपको दे रखा है 13.5 रुपीज। ओके, 1500 आपके पास प्रिंसिपल था, ठीक है। मान लीजिए आपका suppose A and B are your two very close friends और ए बहुत ज़्यादा क्लोज है, ठीक है। इसको आपने R1 interest पे दिया और बी को आपने suppose you are giving 1500 to B at R2 rate of interest, ठीक है। और इन दोनों का जो भी interest आया, let's say SI1 you received from your friend who was very close to you, and let's say SI2, this is the amount which you received from your friend who was not that close as A। और इन दोनों का डिफरेंस, अच्छा अगर ये उतना क्लोज नहीं है तो इससे आप ज़्यादा प्रॉफिट लेने की कोशिश करेंगे, तो ये जो अमाउंट होगा आपका R2 इसको आप ज़्यादा interest पे देंगे तो R2 will be greater than R1, sorry, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका देखिए, यहाँ से जो आपका simple interest आएगा, simple interest which you receive from your friend who was very close to you, SIA will be less than SIB, ठीक है। अब आपको क्या दे रखा है, अब वो वाला देखिए, ये जो simple interest होगा इस simple interest से ज्यादा होगा। इन दोनों का डिफरेंस आपको कितना दे रखा है, you have been given the difference between the simple interest is rupees 13.5 और आपको R1 minus R2 निकालना है, क्या होगा, वेरी सिंपल। देखिए 1500 क्या था आपका प्रिंसिपल था, ठीक है, और टाइम पीरियड कितना है 3 इयर्स, दोनों में सेम है, इंटू 3, ठीक है, P into T। अब R1 minus R2 कर देता हूं, सिंपल। यहाँ पे क्या करेंगे, R2 minus R1, यही आपको फाइंड करना है। या ये भी मत लिखिए, टाइम क्यों खराब करें। इसके बाद जो आपको चाहिए difference between rate of interest, यही चाहिए आपको, ये किसके इक्वल दे रखा है आपको 13.5। यहां से रेट ऑफ interest के बीच में कितना डिफरेंस है आ जाएगा, देखिए 13.5 डिवाइडेड बाय 3 इंटू 1500, और ये क्या है देखिए परसेंट में है, तो एक नीचे एक और 100 आएगा और इधर क्या हो जाएगा 100 से मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे 1500 था, सॉरी मैंने 1000 लिख दिया, हो सकता है मैं भी उसके उसी फ्रेंड के बारे में सोच रहा हूँ who was very close और मैंने भी कम कर दिया अमाउंट, हो सकता है, लेकिन एग्जाम में मत करना ऐसा।
ठीक है, यही क्या आ जाएगा आपके पास R2 minus R1, यही आपको फाइंड करना है। तो काटिए, इसे काटिए, ठीक है। 3 इंटू 15 कितना होता है 45, ऊपर कितना है 13.5, ऊपर 13.5 नीचे 45, और आपको पता है 45 इंटू 3 कितना होता है, 45 इंटू 3 होता है। बाकी मैं कुछ भी नहीं देखूंगा, पॉइंट भी नहीं, not even, I will not even look at decimal. Okay, option देखिए 0.3%, this is your right answer, that's it. देखिए अगर मान लीजिए इस केस में आपके पास ये होता, सपोज 1.35 बाय 45, इसमें भी मैं कैलकुलेट नहीं करता, पॉइंट को भूल जाइए, 45 इंटू 3, ऑप्शन देखिए इसमें 3 होगा, just and move on, like you move on in your life. आगे देखिए, the SI on a certain sum of money for 15 months at the rate of 7.5% per annum exceeds the simple interest on the same sum at 12.5% per annum for 8 months by rupees 3250। इसमें दे रखा है देखिए the simple interest, किसी एक सम पे simple interest जो कि 15 मंथ्स पे आपने किसी को दिया at the rate of 7.5% per annum exceeds the simple interest on the same sum at 12.5% per annum for 8 months by rupees 3250। ठीक है, देखिए इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किया था उससे बिल्कुल सिमिलर ही है। मान लीजिए इस समय, इस टाइम आप suppose you are a banker, आप मान लीजिए you got a very good prestigious job in one of the banks and suppose you are a manager over there and मान लीजिए आपके घर में किसी ने आपसे बोला कि we that I need some money, उसको आप इस टाइम 7.5% पर एनम पे दे रहे हैं and you are giving that money, he is promising you to return back you the same money within 15 months। ठीक है, और मान लीजिए सेम पर्सन है उसी बैंक में, in the same bank suppose कोई न्यू एम्प्लॉय है and he is asking his manager to lend him some money at some rate of interest, okay, personally and personally, मतलब बैंक से कोई लेना देना नहीं है, मतलब उनका आपस का लेन देन है, और उस एम्प्लॉय को 12.5% पर एनम पे, 12.5% पर एनम पे ये सम दे रहा है और फॉर 8 मंथ्स, ठीक है, and he is giving this much amount for 8 months, और इन दोनों का डिफरेंस आपको दे रखा है कितना, इन दोनों का डिफरेंस आपको दे रखा है 32,500, 3250, ठीक है। तो पहले केस में आपने क्या किया, आपके घर में कोई था, उसको जरूरत थी, आपने उसको दिया, उसको मनी दिया 15 months at the rate of 7.5% per annum. दूसरे केस में सपोज आप बैंक में काम कर रहे थे, आपका कोई न्यू एम्प्लॉय आया, उसको आप मनी लेंड कर रहे हैं at the rate of 12.5% for 8 months. इन दोनों का डिफरेंस कितना है 3250। ओके, देख लेते हैं पूछा क्या है, फाइंड that sum. सम क्या है पूछा है, देख लेते हैं। देखिए मान लीजिए प्रिंसिपल आपका कुछ भी है, सेम सम है, सेम सम है, ओके। देखिए प्रिंसिपल मान लीजिए पी है आपका, इनटू रेट ऑफ interest यहाँ पे, अच्छा यहाँ से आपका simple interest दूसरा आएगा। तो देखिए अगर मैं simple interest सपोज उसका कोई रिलेटिव था बैंक का, उसको जो आपने मनी लेंड किया, suppose SIA, I am calling that interest as SIA, तो SIA क्या आ जाएगा आपका, देखिए 7.5% इंटू और टाइम पीरियड कितना है आपका 15 मंथ्स, 12 3 बाय 15 मंथ्स है ना, तो 3 मंथ्स बचे आपके पास। टोटल कितने मंथ्स हैं आपके पास 12 मंथ्स, सॉरी 1 1/4 होगा, sorry SIA P into 7.5% into 15 months है। अच्छा मंथ्स में ही रहने देते हैं, मैं नहीं चेंज कर रहा। स्कूल में लोग बोलते हैं, प्रिंसिपल टीचर्स बोलते हैं, आप अपने आप को चेंज कर लेते हो, नहीं। The other day you continue the same rubbish thing which you did yesterday also, so why you should change here. Let's say आपने अपने एम्प्लॉय को जो मनी दिया था, उसको मैं उससे जो आपको interest मिल रहा है, I am calling it as SIB। SIB क्या आ जाएगा आपका, देखिए P into 12.5% 12.5% into 8 months, 8 कर लीजिए। और आपको क्या दे रखा है, इन दोनों का डिफरेंस कितना है 3250। बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए 15 इंटू 7.5, यहाँ पे क्या है 12.5 इंटू 8। अब ये वाला देखिए फ्रैक्शन, ये जो रेट दे रखा है फर्स्ट क्लास परसेंटेज की याद है आपको, 12.5% किसके इक्विवेलेंट होता है, इसका फ्रैक्शन 1/8, 1/8 1/8 खत्म।
दूसरा वाला जो interest है आपका SIB, ये प्रिंसिपल के इक्वल आ गया, ठीक है। और ऊपर देखिए, ऊपर क्या दे रखा है, SIA P into 7.5 into 7.5 into 15 है। देखिए ये 15 है और ये क्या है, 15 का हाफ है, 225, 15 का स्क्वायर क्या होता है 225, 225 बाई 2 से काट दीजिए इसको, 1 1 कितना आएगा 112.5, ठीक है। तो प्रिंसिपल का देखिए SI1 SIA क्या आया आपका 112.5 इंटू P और SIB क्या आया आपका P के इक्वल। इन दोनों का डिफरेंस करेंगे, आप देख सकते हैं कितना आ गया 12.5 टाइम्स ऑफ प्रिंसिपल। बहुत बहुत ही अच्छा नंबर आया है। ये किसके इक्वल होना चाहिए, 3250 के इक्वल, रुपीज 3250 के इक्वल, ठीक है। अब देखिए ये जो 12.5 है इसको मैं फिर से क्या करूंगा, इसको चेंज कर लूं फ्रैक्शन में, 1/8 कर लेते हैं। नहीं 1/8 नहीं कर रहा मैं, देखिए तो प्रिंसिपल क्या आ जाएगा आपका 3250 बाय 12.5। तो देखिए 12.5 से डायरेक्टली मैं कैंसिल नहीं करूंगा, नीचे क्या है 12.5, ऊपर क्या है 3250, 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर नीचे, नहीं 2 से भी मत कीजिए, नीचे 8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ऊपर भी 8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, नीचे क्या आ जाएगा 100 पूरा पूरा, 12.5 इंटू 8 क्या होता है 100। अब 2 जीरो के बाद ऊपर जो भी आंसर आएगा पूरा पूरा आपका नंबर्स में आएगा। वो ऑप्शन देखिए, अगर 8 को मैं 3000 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 3250 भूल जाइए, कितना आएगा 24,000, कितना बचा 250, 250 क्या होता है 1000 का 1/4, 1/4 इंटू 8 कितना आया 2, तो 24,000 प्लस 2 26,000, this is your right answer. और अच्छा वेट वेट वेट, आपको पूछा क्या था, देखिए इसमें आपको अगर आप नीचे 100 आ जाएगा, 8 3 ज़ा 24 एंड 2 2 6 आएगा, यहाँ पे शायद 2 6 होना चाहिए। Let's see, देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है at the rate of 8% amount invested earns a simple interest of rupees 240 after 3 years. If the interest been 5% more, then how much more interest would it have earned? देखिए इस केस में यहाँ पे आपको रेट क्या दे रखा है 8% and time period you have been given 3 years, और आपको ये जो दे रखा है simple interest है, और आपको एक चीज पता है रेट इंटू टाइम परसेंट क्या होता है simple interest.
यही क्या होता है, simple interest. इस केस में रेट क्या दे रखा है आपको 8, और टाइम क्या दे रखा है 3 इयर्स। तो 24% प्रिंसिपल का 24% कितना है आपके पास 240। और फाइंड क्या करना है आपको, आपको दे रखा है कि if the rate of interest would have been 5% more, 5% more, then how much more interest would it have earned। अभी जो आपके पास 240 रुपीज आ रहा है ये क्या है 24%। ये जो 240 है आपके पास, ये this much you are getting as simple interest now. अगर मान लीजिए 5% ज्यादा रेट ऑफ interest होगा, 3 साल में 5% और ऐड कर दीजिए, कितना आया 15%। 15% किसका, 240 का 15% जो भी होगा उतना ही interest आपको मिलेगा। अच्छा 240 है आपका, 240 का सॉरी प्रिंसिपल का जो भी 15% होगा वो आपको ज्यादा मिलेगा। तो इसमें इस केस में आपका प्रिंसिपल निकाल लो, 24% ऑफ प्रिंसिपल किसके इक्वल है, 240 के इक्वल है, ठीक है। तो प्रिंसिपल कितना आ गया आपका 1000 के इक्वल, ठीक है। इसका प्रिंसिपल का पहले आपको 240 मिल रहा था, अब प्रिंसिपल का 15% ज्यादा मिलेगा, कितना होता है 15%, 150। 150 आपका आंसर, राइट आंसर हो जाएगा C option. Okay, let's continue next question. A person invest a certain sum of money at a certain rate of interest for 4 years, ठीक है। आगे देखिए क्या दे रखा है, if the rate of interest was 5% less, he got 400 rupees less। देखिए ये जो क्वेश्चन है और इससे पहले जो क्वेश्चन था उस दोनों में डिफरेंस है। देखिए इसमें आपको दे रखा है एक पर्सन ने कुछ मनी इन्वेस्ट किया 4 साल के लिए, ठीक है। आगे वाली लाइन में क्या दे रखा है आपको, नेक्स्ट लाइन में दे रखा है if the rate of interest was 5% less then he got 400 rupees less, ठीक है। मान लीजिए कि suppose you are PO in any bank, ठीक है। आप अपने एम्प्लॉय को let's say 10% rate of interest पे फॉर 4 इयर्स आप कुछ सम उसको देते हैं, let's say 2 lakhs, ठीक है। और अगली बार क्या हुआ, नेक्स्ट टाइम थोड़ा सा इन्फ्लेशन था और मान लीजिए salary the salary of the even POs were not released at the right time, तो नेक्स्ट टाइम जो एम्प्लॉय था आपका अगर वो फिर से डिमांड कर रहा है तो उस टाइम पे आपने क्या करा, आपने 5% इस केस में लेस है, कोई बात नहीं, you were so compassionate और आपने 5% लेस रेट ऑफ interest पे उसको सेम अमाउंट दे दिया for the same period 4 years, ठीक है। तो आपको क्या दे रखा है, सेकेंड टाइम जब आप उसको मनी लेंड कर रहे हैं तो आपको कितना लेस मिल रहा है, देखिए 400 लेस। क्यों मिल रहा है, क्योंकि सेकेंड टाइम जब आप उसको मनी लेंड कर रहे हैं तो आपने रेट ऑफ interest आपने अपना कम कर लिया, ठीक है। पहले से कितना लेस मिल रहा है, You are getting 400 less than before. ठीक है, शुरू में देखिए, और कितना लेस रेट कितना लेस किया आपने, 5%। पहले आपने कितने कितने इयर्स के लिए दिया था, 4% के लिए, 4 इयर्स के लिए दिया था। तो अभी जो आपको अमाउंट मिलेगा पहले के कंपैरिजन में कितना मिलेगा, सपोज मान लीजिए पहले आपने 10% पे दिया, अभी आपने उसको 5% per annum rate of interest पे for 4 years you are giving the same sum to him. Okay, अभी जो आपको अमाउंट मिलेगा, एक साल की अगर मैं बात करता हूं, simple interest का डिफरेंस कितना होगा, 5%। 4 साल में कितना डिफरेंस आ जाएगा, 20%। 20% 20% किसका, प्रिंसिपल का। प्रिंसिपल का 20% यही आएगा दोनों का डिफरेंस। और ये क्या दे रखा है आपको, 400 के इक्वल, यही दे रखा है। तो 20% of principal equal to rupees 400। आपको पता है 20% का फ्रैक्शन कितना होता है, 1/5। तो प्रिंसिपल क्या आ जाएगा, rupees 400 into 5, 2000 is your right answer. So B option. ये क्वेश्चन देखिए, इसमें जो खासकर भाषा का प्रयोग किया गया है बहुत ही सिंपल। इससे पहले जो क्वेश्चन था थोड़ा सा ट्विस्ट कर रखा है, मतलब पता नहीं जान के किया क्या किया। इसमें language is very simple, to the point. Okay, next question देखते हैं। If a person invest a certain sum of money at a certain rate of interest for 6 years, at the rate of for 6 years, आगे क्या दे रखा है, इफ कर लीजिएगा, हो सकता है मिस्टेक हो गया हो, they are also human beings. If the rate of interest was 4% more, then he got 960 more and find the sum. ठीक है, इस केस में क्या हुआ देखिए, मान लीजिए सपोज आपका कहीं, suppose you are very very privileged, you are very affluent, ठीक है, आपसे किसी ने सपोज आपका कोई रिलेटिव आपसे कुछ पैसे मांग रहा है, ठीक है, तो आपने दे दिए उस टाइम पे, यू उस टाइम पे आपने माइंड नहीं किया how much amount he was asking, और उसने जो बोला कि रेट ऑफ interest क्या चार्ज करोगे आप, तो आपने बोला कि आपको जो मन करे। उस टाइम पे उसने 5% बोला, आपने 5% पे दे दिया, ठीक है, and he promised you to return back the money within 10 years। मान लीजिए 10 इयर्स, इसमें 6 दे रखा है, 6 ले लेते हैं, ठीक है, 6 इयर्स। उसने क्या किया, फर्स्ट टाइम क्या किया उसने, 6 years instead of returning the same money within 6 years, उसने क्या किया, उसने सपोज 8 मंथ्स और ज्यादा इंक्रीज कर लिया। He return Return that money within 6.8 years, ठीक है, दे दिया, लेकिन उसने पूरा दे दिया। ये जो 8 मंथ्स का interest था वो भी इसने दे दिया, उसकी तरफ से गलती नहीं थी, खाली डिले हुआ। As he promised he failed to pay within 6 years, ठीक है। नेक्स्ट टाइम क्या हुआ, suppose the same person फिर से उसको पैसों की जरूरत हुई, फिर से वो आपके पास आया। इस बार आप क्या करोगे, इस बार क्योंकि तो ही पेड that 8 months interest, लेकिन इस बार आप क्या करोगे, इस बार आपके मन में है कि उसने 8 महीने डिले कर दिया, मेरा फोन भी नहीं उठा रहा था और बहुत सारे एक्सक्यूजेस थे। इस बार क्या करोगे आप, पहले आपने 5% interest पे दिया था, इस बार आप 10% interest पे दे रहे हैं, ठीक है। अगर 10% interest पे दे रहे हैं 6 इयर्स के लिए, तो आपको क्या interest जो रिसीव होगा पहले के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा, ठीक है। अगर सही टाइम पे दे देता तो हो सकता था कम चार्ज करते रेट ऑफ interest ही, नहीं किया कोई बात नहीं, that's up to him. अब क्वेश्चन देखिए, इस बार क्या दे रखा है आपको, if the rate of interest was 4% more he got rupees 960 more, ठीक है। अगर 4% रेट ऑफ interest है, ज्यादा है, और अमाउंट आपसे टाइम पीरियड आपका सेम है, पहले भी आपने 6 इयर्स के लिए दिया, and today also he today and second time also he is lending the same money for 6 years only, ठीक है। तो जब दूसरी बार ये दे रहे हैं तो 4% ज्यादा रेट ऑफ interest चार्ज कर रहा है, ठीक है। तो 6 इयर्स में कितना हो जाएगा, 24%, ठीक है। मान लीजिए आपने 100 रुपीज दिए किसी को, ठीक है, at 10% per annum for 6 years, ठीक है। उसके बाद सेकेंड टाइम जब आप दे रहे हैं, कुछ interest मिला आपको एक साल का, ठीक है, और सेकेंड टाइम जब आप लेंड कर रहे हैं सेम मनी, आपने रेट ऑफ interest दिया 14% फॉर 1 ईयर, तो सेकेंड केस में क्या होगा, 4% ज्यादा आपको interest मिलेगा, किसका, प्रिंसिपल का। प्रिंसिपल मैंने क्या एज्यूम किया था, 100 रुपीज, इस केस में कुछ नहीं दे रखा, मत देने दो, ठीक है। तो इस वाले केस में क्या होगा, 4% आपको एक्स्ट्रा interest मिलेगा हर ईयर, कितने साल तक, 6 साल तक। तो कितना interest आपको ज्यादा मिला, 24% interest आपको ज्यादा मिल रहा है सेकंड केस के कंपेयर, फर्स्ट केस के कंपैरिजन में। 24% किसका, प्रिंसिपल का, ठीक है। 24% of principal equal to कितना आ रहा है, देखिए 960 दे रखा है, और आपको क्या फाइंड करना है, find the sum. 24 into 40, 4 times कटेगा, मैं जीरो नहीं देखूंगा, कुछ भी नहीं देख रहा मैं, देखिए 24 इंटू 4, जीरो भूल जाओ, ऑप्शन देखो, ऑप्शन में 4 दिख रहा है कहीं, A option right answer. क्योंकि ऐसा मैंने क्यों किया, देखिए सारे के सारे ऑप्शन में सब में 3 जीरोस हैं और 4 सिर्फ इसमें ही है और पॉइंट है नहीं, तो खाली just see the multiple and mark the answer, okay. और एग्जाम में थोड़ा सा फास्ट करना, विदाउट पेन कोशिश करना, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Rupees 1120 becomes 1792 at a certain rate of simple interest in 8 years, ठीक है। आगे क्या दे रखा है, if the rate of interest would have been 4% less then find the amount at the end of 10 years। देखिए 1120 आपके पास प्रिंसिपल था, ठीक है, 8 इयर्स बाद कितना बन गया 1792, 1792, 1792 आफ्टर 8 इयर्स। अमाउंट कितना आएगा आपके पास 1792 रुपीज, ठीक है। और आपको क्या दे रखा है 8 इयर्स बाद, और आपको दे रखा है if the rate of interest would be 4% less then find amount at the end of 10 years। अब देखिए मान लीजिए ऊपर भी मैं interest rate of interest calculate नहीं कर रहा, ठीक है, मान लीजिए ऊपर जो अमाउंट था suppose rate of interest R है, ठीक है, और 8 इयर्स बाद आपको इतना अमाउंट मिल रहा है, ठीक है, और मान लीजिए अगर रेट ऑफ interest आपका 4% कम है, 4% कम कर दें तो 10 इयर्स में कितना आपको जो simple interest मिल रहा है 10 इयर्स तक कितना कम interest मिलेगा। अगर मान लीजिए पहले आप 10% interest पे मनी लेंड करते थे और इस बार आप 6% interest पे मनी लेंड कर रहे हैं, तो एक साल में आपको कितना कम मिलेगा simple interest, 4% कम, ठीक है। और इस केस में आपको पूछा क्या है, find the amount after at the end of 10 years। तो आपको जो अमाउंट मिलेगा, देखिए 8 इयर्स का आपको दे रखा है अमाउंट, 8 इयर्स का अमाउंट दे रखा है आपको 1792, ठीक है, और आपको अमाउंट निकालना है 10 इयर्स के एंड में आपको कितना अमाउंट मिलेगा। अगर 4% लेस अमाउंट लेस कर दिया आपने रेट ऑफ interest, तो एक साल में आपको 4% simple interest कम रिसीव होगा, और पूरे 10 इयर्स में आपको कितना कम interest रिसीव होगा, 40% लेस। 40% किसका, जब आप ऊपर वाली सिचुएशन में आपको, अच्छा एक डाटा और दे रखा है आपको, 8 इयर्स they रखा है, ऊपर जो दे रखा है अमाउंट आपको, this much amount you are getting, this much amount you are getting in 8 years। तो 8 इयर्स का पहले डाटा देख लेते हैं। देखिए पहले amount at the end of 8 years निकालते हैं। इस केस में आपको क्या दे रखा था 1792। अगर आप 8 इयर्स का डाटा देखें तो 8 4 ज़ा 32, 32% आपको इसका 1120 का 32% हटा दीजिए। ये जो 17920, 1792 आपको यहाँ पे मिला, इसका 32% कम कर दें तो वही आपको क्या रिसीव होगा as amount after 8 years।
और आपको 10 इयर्स का पूछा है, 10 इयर्स का पूछा है तो 32%, 40% आप 32% ऑफ this into 68%, यही क्या आ जाएगा, this much amount you will be getting at the end of 8 years। और इसके बाद आपको क्या दे रखा है, आपको अमाउंट निकालना है, आपको अमाउंट निकालना है at the end of 10 years। तो 2 साल और 4-4% और कम होगा, ठीक है। 8% इसका ये पूरा आ गया, ठीक है, ये पूरा इतना अमाउंट आया आपका 8 इयर्स का, इसका 8% और कम कर दो, कितना आएगा, 92% बचा, 92% का फ्रैक्शन होता है 100, ठीक है। यही आपका क्या आ जाएगा, यही आ जाएगा आपका क्या amount at the end of 20, at the end of 10 years। थोड़ा सा डाटा अच्छा लेते तो मजा आता और, but they are as usual. इसमें आप देख सकते हैं 2 2 8 16 16, अगर आप यूनिट डिजिट देखते हैं 2 8 16 16 3 48, 8 है किसी ऑप्शन में, yes, so this is your right answer D। अच्छा, मैं डाटा को दोष दे रहा था, ऑप्शन बहुत सिंपल थे, like simple interest. Next question देखते हैं। देखिए पूरा मैंने कैलकुलेट नहीं किया। 1792 2 3 8 24, 24 into 2 48, unit digit 8 होना चाहिए, देखिए 8 इसमें ही है और नीचे जो आएगा और किसी ऑप्शन में 8 नहीं है। देखिए इसमें जो ऑप्शंस थे आपके पास नंबर्स थे एंड डेसिमल में भी है, मैंने और किसी ऑप्शन पे ध्यान क्यों नहीं दिया। देखिए अगर मुझे 8 दिख जाता कहीं पे, सपोज 0.8 0.08, तब मैं देखता, नहीं तो मैं नहीं देखता। एंड एक ही ऑप्शन था जिसमें यूनिट डिजिट 8 था, तो मैंने डी ऑप्शन मार्क कर दिया। Will do some more questions. देखिए इसमें आपको दे रखा है rupees 8800 becomes 12,000 at a certain rate of interest in 4 years। और आगे आपको क्या दे रखा है, if the rate of interest would be, if the rate of interest would be 3% more, then find the amount at the end of 7 years। देखिए इसमें आपको प्रिंसिपल कितना दे रखा है, 800, ठीक है। अमाउंट क्या दे रखा है आपको, अमाउंट आपको दे रखा है 12,000, ठीक है। और ये अमाउंट कितनी, टाइम पीरियड कितना है आपका, 4 इयर्स। 4 इयर्स के बाद आपको 8800 it becomes 12,000 after 4 years। अगर आप यहाँ से simple interest निकालें तो क्या आ जाएगा, देखिए simple interest क्या आ जाएगा आपका, यहाँ से 3200 आएगा, ठीक है। कितने साल में, 4 साल में। एक साल का simple interest कितना आ गया, 800।
SI for 1 year कितना आ गया 800, ठीक है। और आपको क्या पूछा, you have been asked to find the amount at the end of 7 years। और एक और चीज दे रखी है आपको, if the rate of interest would be 3% more, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, देखिए यहाँ पे 4 इयर्स का अमाउंट आपको दे रखा है, अगर मैं 3 साल का जो भी simple interest आएगा वो इसमें ऐड कर दूं तो आपके पास क्या आ जाएगा, you will be getting the amount which you are to receive at the end of 7 years, ठीक है। SI for 3 years, 3 साल का SI क्या आ जाएगा 2400, 3 इंटू 800 कितना आ जाएगा 2400 आ गया, ठीक है। अगर आप इसमें ऐड करते हैं 12,000 plus 2400, so this much amount you are getting at the end of 7 years। कितना आ रहा है देखिए अमाउंट, 7 इयर्स के बाद आपको जो अमाउंट मिलेगा, you will be getting amount of 14400 at the end of 7 years। और सेकंड केस में आपको दे रखा है, अगर आपको रेट ऑफ interest 3% ज्यादा हो तब आपको जो अमाउंट मिलेगा वही आपको फाइंड करना है। और देखिए अगर आप रेट ऑफ interest 3% ज़्यादा कर देते हैं तो पहले के कंपैरिजन में आपको 3% प्रिंसिपल का 3%, उसके 3% ज़्यादा interest मिलेगा। और कितने साल के लिए, 7 इयर्स के लिए, तो 21% आपको इसका भी कितना मिल रहा था, पहले आपको मिल रहा था 14,400, इसका 21% ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। देखिए 14,400 है आपके पास, और आपको अगर रेट ऑफ interest 3% ज़्यादा होता तो इसका 21% ज़्यादा मिलता आपको। ये जो 1440 है 21%, 21% 1 को भूल जाइए, 20% क्या होता है 1/5, 1/5 होता है, या 1/5 भी मत कीजिए, 14400 है, इसका 10% कितना होता है 1440, देखो ठीक है, ये क्या हुआ इसका 10%, आपको 21% चाहिए, इंटू 2 करेंगे क्या आ जाएगा, इंटू 2 मैं पूरा पूरा कैलकुलेट भी नहीं करा, दो it's very easy, 2880 आ जाएगा, 2880 देखो, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं ऐड नहीं करूंगा, 1% को भूल जाओ, ऑप्शन देखो जरा, 14,120 हो सकता है, नहीं, 15,000 नहीं, 14 और 2 16 तो ऑलरेडी है, 17 समथिंग आएगा। आंसर दिख रहा है डी, सी खत्म, D option is the right answer. Okay, और यहाँ पे जो आपका 1% आया था उसको तो भूल ही जाओ। एग्जाम में अगर आप ऐसे करते हैं तो आपको और ज्यादा मजा आएगा, you will take more interest and you will be close to becoming what for what you have prepared, you have started. आपका सिलेक्शन जल्दी होगा अगर आप एग्जाम में ऐसा करते हैं, आपका माइंड अलर्ट एंड एक्टिव है तो आप ऐसा कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो आपका टाइम बचा वो आप बाकी क्वेश्चंस में कंज्यूम, बाकी क्वेश्चंस में यूटिलाइज कर सकते हैं। ये क्वेश्चन देखते हैं, at what rate percent per annum with simple interest will a sum of money double in 12.5 years। देखिए इसमें आपको क्या दे रखा है, at what percent per annum with simple interest will a sum of money double in 12.5 years। Time आपको दे रखा है, देखिए आपको टाइम दे रखा है 12.5 इयर्स, ठीक है। और आपको क्या दे रखा है, सपोज मान लीजिए आपके पास 100 रुपीज है, 100 बोल जाओ, 1 रुपी, स्टार्ट विद 1। जब आप चलना सीखते हो तो फर्स्ट स्टेप it takes, पहला जो स्टेप होता है, just start with small steps and you will find your way. Okay, देखिए प्रिंसिपल आपने लिया सपोज 1 रुपी और आपको क्या दे रखा है, आपको दे रखा है will a sum of money double। 1 का डबल क्या होता है, अमाउंट आपको क्या मिल रहा है ₹2, ठीक है। तो आप बताइए इसमें interest कितना मिला आपको, 1 रुपी, interest 1 रुपी मिला। आप देख सकते हैं आप प्रिंसिपल और एसआई आपका प्रिंसिपल और जो आपको interest मिल रहा है दोनों के दोनों सेम है, दोनों के दोनों सेम है। तो देखिए और आपको टाइम पीरियड क्या दे रखा है, 12.5 इयर्स। ऐसा कब होगा, जब मैं आप रेट को और टाइम को मल्टीप्लाई करेंगे, अगर 100 के इक्वल आया तभी होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं देखिए ये simple interest आपका 1 रुपीज, प्रिंसिपल आपका 1 रुपीज, रेट आपको फाइंड करना है, टाइम कितना दे रखा है 12.5, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे 100 कर लीजिए तो रेट क्या आ जाएगा आपका, रेट आ जाएगा आपका 100 बाय 12.5, कितना होता है 8%। So right answer is A option 8%। या मैं ऐसे भी कर सकता था 12.5 into 800 and this is your right answer. Okay, next question देखते हैं। अ सम ऑफ मनी, देखिए A sum doubles in 7 years at simple interest. इसमें क्या दे रखा है, एक सम डबल हो जाता है अपने आप का 7 years at simple interest. Okay, देखिए मान लीजिए प्रिंसिपल आपका 1 रुपये, ठीक, 100 भी नहीं ले रहे, 100 क्यों ले, 1 रुपी, और अमाउंट कितना हो गया, इसमें आपको दे रखा है a sum doubles itself in 7 years. Amount आपके पास आया ₹2, कितने साल में, 7 इयर्स में, नो प्रॉब्लम। simple interest कितना आया आपका, ₹1, ठीक है, कितने साल में, 7 इयर्स में। और आपको क्या पूछा है, you have been asked in how many years will the sum become 5 times the original sum. Second जो आपको अमाउंट दे रखा है 5 टाइम्स, देखिए बहुत सिंपल है, ओरली कर सकते थे आप। अमाउंट कितना है सेकंड केस में, 5 रुपीज, और आप देख सकते हैं सेकंड वाले केस में आपका simple interest कितना आएगा, ₹4, ₹4 simple interest आएगा आपका सेकंड वाले केस में। और पहले वाले केस में आपको क्या दे रखा है, आपको interest कितना है आपके पास, 1 रुपी। 1 रुपी interest आपको कितने साल में मिल रहा है, 7 साल में। तो 4 रुपए interest कितने साल में मिलेगा, 28 साल में। 4 into 7, it is your right answer. So right answer is C option. देखिए 1 रुपी आपके पास, ऐसा ही आपका 1 रुपी है, ठीक है, कितने साल में, 7 इयर्स में। और आपको 4 simple interest, आपका 4 रुपए simple interest कितने साल में होगा वो आपको निकालना है। तो जस्ट यूनिटरी मेथड, 4 रुपी आपका simple interest कितने साल में होगा, 7 into 4 28 years में। So this is your right answer, C option. Next question देखते हैं। A certain sum was invested on simple interest. The amount to which it had grown in 5 years was 1 1/4 the amount to which it had grown in 3 years. और आपसे क्या पूछा है, you have been asked the percentage rate of interest was. देखिए पहले केस में आपको दे रखा है amount to which it had grown in 5 years। आपके पास मान लीजिए कोई प्रिंसिपल था, 5 साल में जो आपके पास अमाउंट आया वो कितना आया, 5/4 times the amount to which it had grown in 3 years। तो मैं मैं एज्यूम कर लेता हूं, सपोज सेकंड केस में जो आपके पास अमाउंट आया, let's say I am calling this amount by A3, this is the amount which you are getting after 3 years। इसी को मैं एज्यूम कर लेता हूं कितना, देखिए इस केस में अमाउंट क्या है आपका, ये जो फ्रैक्शन है 5/4 होगा। अगर मैं इसी को एज्यूम कर लेता हूं 5 यूनिट्स, ठीक है, amount which you are getting after 3 years, इसको मैंने एज्यूम कर लिया 5 यूनिट्स, ठीक है। अब देखो पहला वाला जो अमाउंट था, the amount to which it had grown in 5 years was 5 5/4, तो ये वाला अमाउंट क्या आ जाएगा, सॉरी इसको 4 लेना था, sorry I am very sorry, या तो इसको 4 या A1 को ले लेते 4। देखिए A3 को ले लिया मैंने 4 यूनिट्स मान लीजिए, ठीक। अब देखिए पहला वाला जो अमाउंट था आपका, amount to which it had grown in 5 years, 5 साल, इस अमाउंट को मैं ले रहा हूं, let's say I am calling it by name A5। A5 क्या आ जाएगा इस केस में, A5 क्या आएगा, देखिए अगर A3 को मैंने 4 ले लिया तो क्या हुआ, इससे मैं फ्रैक्शन से बच जाऊंगा, कैलकुलेशन सिंपल होगी, ठीक है। और simple interest कर रहे हैं, ये भी सिंपल होता है तो आप भी सिंपल बन जाइए। A5 क्या आएगा, देखिए आपके पास A5 ले रहा हूं मैं 5 यूनिट्स। अब देखिए इसके बाद आपसे क्या पूछा है, you have been asked the percentage rate of interest आपसे पूछा है, ठीक है। ये क्या है अमाउंट आपका 4 यूनिट, यहाँ पे अमाउंट क्या है आपका 5 यूनिट। और पहले वाले केस में देखिए प्रिंसिपल मैं एज्यूम कर लेता हूँ, ये A3 आपका 4 यूनिट है और A5 है आपका क्या 5 यूनिट। और इस केस में लेट से इन दोनों का अगर मैं डिफरेंस लेता हूँ, देखिए इन दोनों का डिफरेंस कितना है 1 यूनिट, कितने साल में, इन दोनों का डिफरेंस कितना है 1 यूनिट, कितने साल में, 2 साल। देखिए तो 1 यूनिट आपको क्या मिलेगा, simple interest, 1 यूनिट आपको simple interest मिलेगा कितने साल में, 2 साल। एक साल का simple interest कितना हो गया 1/2 यूनिट, एक साल का simple interest आएगा हाफ यूनिट, ठीक है। और आपको क्या फाइंड करना है, you have to find the percentage rate of interest, आपको रेट ऑफ interest निकालना है। तो रेट ऑफ interest के लिए क्या चाहिए आपको, देखिए simple interest आपके पास है ही, ये क्या था आपका, this is the amount which you are getting after 4 years। तो इसमें से अगर मैं 3 साल का simple interest हटा देता हूं, then what you will be left up with, you will be left up with the principal which you require to find this rate of interest. Okay, 3 साल का अगर आप प्रिंसिपल, 3 साल का interest अगर आप इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, 4 यूनिट माइनस 3/2, ये क्या है आपके पास, this is the simple interest which you are getting आप for 1 year, 1/2 unit, 4 minus 3/2 unit कर लीजिए, कितना आ जाएगा? देखिए 4, 4 में से 1.5 खटा, 4 में से 3/2 कितना होता है, 1.5 खत्म कर दो, कितना बचा 2.5, 5/2। तो प्रिंसिपल कितना आ गया आपका 5/2 यूनिट्स। एंड आपको simple interest पता है, what are you waiting for, find the rate. Rate कितना आ जाएगा, 1/2 divided by 5/2 into 100, that's all. कितना आया 20%। रेट कितना आ गया आपके पास 20%। देखते हैं answer. So right answer is B option 20%। I hope आपको समझ में आया होगा। Let's see next question. ये क्वेश्चन देखिए, इसमें आपको देख रखा है if a sum of money at simple interest becomes 11/8 times in 7.5 years, then it will become 19/12 times in। देखिए इस केस में पहला जो अमाउंट आपको दे रखा है, you have been given 11/8। Let's say A1, let's say I am calling it by A1, okay। और सेकंड जो अमाउंट है आपके पास, ये आपको दे रखा है 19/12। अब देखिए दोनों ही अमाउंट्स में अगर आप अच्छे से देखेंगे, इसमें डिनोमिनेटर नीचे क्या है 8 एंड A2 में डिनोमिनेटर नीचे क्या है 12, ठीक है। दोनों का अगर मैं एलसीएम लेता हूं क्या आएगा 24। अगर मैं प्रिंसिपल एज्यूम कर लेता हूं अपना 24 यूनिट्स, ओके, तो इससे क्या होगा, जो भी आपका फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन में पूरा जो आपका डाटा है, पूरा पूरा फ्रैक्शन नहीं रहेगा, पूरा नंबर में आ जाएगा और थोड़ा सिंपल हो जाएगी कैलकुलेशन। और simple interest हम डील कर रहे हैं तो हम भी थोड़ा सिंपल बन जाते हैं। देखिए अगर आपने प्रिंसिपल एज्यूम कर लिया 24 यूनिट्स, तो फर्स्ट अमाउंट आपका क्या आएगा 8 into 3 33 units. Second amount आपका क्या आएगा 12। देखिए अगर आप 24 को 12 से डिवाइड करते हैं, 2 टाइम्स 19 कितना आया 38 यूनिट्स, ओके। और देखिए पहला फर्स्ट केस में आपको क्या दे रखा है, ये जो आपके पास प्रिंसिपल है 24 units, it is becoming 33 units कितने टाइम के बाद 7.5 इयर्स में। देखिए ये जो प्रिंसिपल है 24 यूनिट्स, आपका अमाउंट 33 यूनिट्स कितने साल में हो रहा है, 7.5 इयर्स में। तो अगर आप interest यहां से निकालते हैं, simple interest, ओके, यहां पे simple interest अगर आप निकालते हैं 9 यूनिट्स आ रहा है, कितने साल में, 7.5 इयर्स। simple interest आपका आ रहा है 9 यूनिट्स इन 7.5 इयर्स। अगर मैं एक साल का कैलकुलेट करता हूं, या रहने दीजिए, simple interest आपका 9 यूनिट्स आ रहा है कितना, 7.5 इयर्स में, ठीक है। और देखिए आगे, देखिए आगे आपसे क्या पूछा है, अमाउंट आपका 38 यूनिट्स कितने टाइम पीरियड के बाद होगा। तो 24 में से 38, अगर आप 38 में 24 सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना आया, 14। इस केस में आपका simple interest कितना है, 14 units. You have been asked, आपसे यही पूछा है simple interest 14 यूनिट्स कब होगा, कितने साल में होगा। 9 यूनिट simple interest कितने साल में हुआ, 7.5 इयर्स में। 14 यूनिट simple interest कितने साल में होगा, सिंपल यूनिटरी मेथड है। देखिए यहां से आप क्या करेंगे, इसको आपको 14 बनाना है तो क्या करेंगे आप, 14/9 से दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर देता हूं, ठीक है। देखिए 9 से 9 काट दीजिए, 14 यूनिट्स interest कितने साल में होगा, यहाँ पे 14 इंटू 7.5 अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं, 14 7 जा 98, 0.5 इंटू 14 7, 98 और 7 कितना होता है, 105। और अगर आप 105 को 9 से डिवाइड करते हैं, देखिए 9 12 जा कितना होता है, 108, 108 से कितना कम है ये, 3 कम है, और 12 मंथ्स है, 12 मंथ्स 1 ईयर, 3/12 कितना आएगा, 3 मंथ शॉर्ट रहोगे आप। देखिए आंसर देखिए, नहीं 3 मंथ्स आप शॉर्ट रहोगे और 12 है तो 1/4 आना चाहिए, 8 मंथ्स आना चाहिए, 3/4 होना चाहिए। देखिए इसमें देखिए आप 12 से थोड़ा सा कम, देखिए कौन सा ऑप्शन है, ये वाला 11 इयर्स 8 मंथ्स। अगर यहाँ पे 108 होता, अगर यहाँ पे 108 होता तो आपका आंसर क्या आता, 12 इयर्स। 12 से थोड़ा सा कम है, देखिए ऑप्शन में 12 के सबसे क्लोज कौन सा ऑप्शन है, D option. So right answer is 11 years 8 months. Okay, let's move to next question. What is the compound interest on a sum of rupees 37,500 for 1 1/3 years at the rate of 12% per annum if the interest is compounded 8 monthly? देखिए इस केस में आपको दे रखा है रेट आपका 12% है 12 मंथ्स के लिए, और आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको compound interest निकालना है। You have to find the compound interest on this sum and that too 8 monthly. देखिए 12 मंथ्स के लिए आपका रेट क्या है, 8 मंथ्स के लिए आपका रेट ऑफ interest क्या आ जाएगा, 8% compounded after every 8 months, ठीक है। और आपको टाइम पीरियड क्या दे रखा है, you have been given time period equal to 1 1/3 years. देखिए 1 1/3 इयर्स अगर आप देखें 1 ईयर एंड 1/3 12 का कितना होता है 4, या आप कह सकते हैं 2 into 8 8 months, ठीक है। तो आपका टाइम पीरियड क्या आ जाएगा, टाइम पीरियड आ जाएगा आपका 2, ठीक है। और आपको दे रखा है, आपको प्रिंसिपल आपको दे रखा है, you have been given the amount 37,500, ठीक है। और टाइम पीरियड आपके पास 2 इयर्स का है और रेट ऑफ interest आप देख सकते हैं 8% है आपके पास, रेट ऑफ interest है आपके पास 8%, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को या तो आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर जैसा आप यूजुअल करते थे वैसा कर सकते हैं, या फिर इफेक्टिव रेट परसेंट उससे भी कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल बेसिक से करें तो फर्स्ट ईयर, देखिए फर्स्ट ईयर का अगर मैं रेट ऑफ interest निकालता हूँ, फर्स्ट ईयर का simple interest अगर मैं निकालता हूँ, देखिए 8% किसका, 37,500 का अगर आप 8% कैलकुलेट करें तो कितना आएगा, देखिए 3750 रुपीज कितना आएगा, 10% होगा इसका, ठीक है। और 8% अगर आपको कैलकुलेट करना है, 8% अगर आपको कैलकुलेट करना है, 8 इंटू 375 करेंगे आप, 8 3 जा 2400, 8 7 जा 56, 560, 2400 प्लस 560 एंड 8 5 जा 40, कितना आ गया 2400 प्लस 560, 2960 प्लस 40, 3000 आ गया। सेकेंड ईयर का simple interest क्या होता है आपको पता है, जैसा कि simple interest हर ईयर का सेम होता है if your rate is also same. Second year का simple interest क्या आ जाएगा 3000, ठीक है। और देखिए, और फर्स्ट ईयर के एंड में ये आपके पास interest है 3000, इस पे अगर आप interest इसका 8% कैलकुलेट करते हैं कितना आ जाएगा, 8% किसका 3000 का कितना आएगा 240। टोटल आपका compound interest कितना आ जाएगा 6240, 6240। So right answer is C option 6240। Okay, next इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है calculate the compound interest on a sum of rupees 15625 for 2 years at the rate of 12% per annum if the interest is compounded 8 monthly। देखिए इस केस में आपको रेट दे रखा है, you have been given the rate as 12% per annum, ठीक है। एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, 12 मंथ्स।
ठीक है। तो आप और आपको जो compound interest कैलकुलेट करना है, you have to calculate it 8 monthly, ठीक है, आफ्टर एवरी 8 मंथ। ओके, तो देखिए 8 मंथ का आपका 8 मंथ का आपका रेट क्या आ जाएगा, 8% कैलकुलेटेड पर 8 मंथ, ठीक है। और आपको टाइम पीरियड क्या दे रखा है, 2 इयर्स। 2 इयर्स में कितने मंथ होते हैं, 24 मंथ्स, एंड या आप कह सकते हैं 3 3 इंटू 8, 8 मंथ्स, ठीक है। अब देखिए टाइम पीरियड क्या ले लेंगे आप, 3, ठीक है। और इस केस में आपको सम दे रखा है 15625। अच्छा, स्टार्टिंग में हमने, और रेट क्या आ जाएगा आपका 8 इयर्स पर 8 मंथ, ठीक है। रेट आपको दे रखा है 8%, ठीक है। अगर आप compound interest निकालते हैं, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में देखा था, compound interest क्या आ जाएगा, स्टार्टिंग में आपका compound interest क्या आता है, 3a into अगर आपको कोई सम दे रखा है which has been invested for 3 years and say let's say rate आपको दे रखा है a%, उस केस में compound interest आता है आपका 3a into 3a square and a cube, sorry, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर a equal to rate क्या है आपका 8%, a equal to 8 लिखते हैं, 3 इंटू 8 डॉट यहाँ पे 3a square है, a square 3 into 64 आ जाएगा, ठीक है। A cube क्या आ जाएगा 512, 512 एंड 192। देखिए इसमें क्या आएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा 192 एंड 512। यहाँ पे आपको दो दो डिजिट्स रिटेन करने हैं, तो क्या करेंगे आप देखिए 192 है आपके पास, यहाँ से अगर आप यहाँ से 5 है, 5 ले लेंगे, 5 कैरी ओवर करते हैं तो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 197 एंड यहाँ पे you are left up with 12, और लास्ट में आपको दो ही डिजिट रिटेन करने हैं हर प्लेस पे।
सो ये जो 1 है, 1 यहाँ पे 24 है, 24 के साथ ऐड हो जाएगा, क्या आ जाएगा 25.9712%, ठीक है। ये क्या आया आपके पास, ये आ गया आपके पास compound interest, ठीक है। या आप कह सकते हैं कि अगर आप इतना अमाउंट आपके पास है 15625, if you have this much amount and if you had invested this much amount at a rate of 25.97% for these 3 years, then amount which you have, the amount which you will get will be the same amount which you will be getting if you had invested this money for 3 years and that too compounded 8 monthly, ठीक है। 25.97% आपका क्या आ गया, compound interest आ गया, ठीक है। और ये कंपाउंड 25.9% किसका, प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल का। देखिए 15625 का 25.97%, ये किसके क्लोज है, 26 के क्लोज है। अभी 97 को भूल जाओ। 25% अगर आप इसका निकालते हैं 15625 का, तो कितना आएगा, 1/4 अगर आप इसका करते हैं, देखिए 15625 है, ये 16,000 के क्लोज है। अगर 16,000 होता तो आपका क्या आता आंसर, 4,000 आता, 4,000 आता। और देखिए इसमें कितना कम है, 16,000 से कितना कम है, 375, 375 कम है। 4 से अगर डिवाइड करते हैं आप 375 को तो कितना आ जाता है, 4 से 375 को अगर आप डिवाइड करते हैं तो समथिंग अराउंड 75 के 75 80 के अराउंड आएगा, जो भी है, मतलब रफ में ये भी आपको कैलकुलेट नहीं करना। और आप 1% और एक्स्ट्रा ऐड करेंगे कितना आएगा, देखिए 156 और ऐड करेंगे और 325 बाय 4 करते हैं 80 समथिंग आएगा, उसको भूल जाओ। 80 और 56, 156 आप ऐड करेंगे माइनस 80 कर देंगे, कितना आ रहा है 70। जो भी आपका आंसर आएगा 4000 से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, देखते हैं ऑप्शन में। तो जो आपका आंसर आएगा that will be your 4088, ये आपका राइट आंसर आ जाएगा। एक बार कैलकुलेट भी कर लेना, ठीक है। 4 से डिवाइड करेंगे, देखिए 4 3 ज़ा 12। कुछ बच्चों के साथ क्या होता है, सपोज ये आपने ठीक से सोच लिया, your mind is working fine, ठीक है। और यहाँ पे सपोज ये जो नंबर दे रखा है, अमाउंट दे रखा है, ऐसे क्वेश्चन में अगर अमाउंट आपको अच्छा दिया होता तो और मजा आता। 15625 है, इसको 4 से डिवाइड कर दीजिए, 4 3 ज़ा 12, 36, 4 9 ज़ा 36, 0 6.25, ठीक है। और इसमें कितना ऐड करेंगे आप, 156 अगर आप ऐड करते हैं तो ये नहीं आएगा, सी आएगा, सी 4058 आएगा। This will be your right answer, C option. Okay, next question देखते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है what is the compound interest on a sum of rupees 8192 for 1 1/4 years at 15% per annum if interest is compounded 5 monthly। देखिए इस केस में आपका रेट ऑफ interest कितना है, 15% पर एनम 12 मंथ्स का, 15% पर एनम 12 मंथ्स का रेट है। और आपको क्या फाइंड करना है, you have to find the compound interest if you have to find the compound interest compounded 5 monthly। 5 month का अगर आप 5 मंथ्स का अगर आप रेट ऑफ interest निकालें कितना आ जाएगा, देखिए 5/4 इंटू 5%, ठीक है, कितना आ रहा है 25/4%। आप अगर इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं, देखिए 1/4 क्या होता है, 1/4 होता है 25%, और यहाँ पे 25 से ऑलरेडी मल्टीप्लाइड है, या आप कह सकते हैं 1/16, सॉरी परसेंटेज हटा दीजिए। तो 5 मंथ्स का आपका जो रेट आ जाएगा क्या आ जाएगा, 5 मंथ्स का आपका रेट आ जाएगा 1/16, फ्लैट 1/16, ठीक है। और आपको क्या निकालना है, देखिए you have to find the compound interest for a time period of 1 1/4 years, या आप कह सकते हैं 3 into 5 months, 5 month फिर 5 then again 5, या आप कह सकते हैं टाइम पीरियड क्या है आपका 3। अब देखिए आपको क्या फाइंड करना है, आपको compound interest फाइंड करना है, और यहाँ पे सम क्या दे रखा है आपको 8192। अब देखिए ये जो रेट आया आपका 1/16, 1/16, इसमें जो नीचे दे रखा है क्या डिनोमिनेटर है, ये डिनोमिनेटर है, ये जो डिनोमिनेटर है अगर आप प्रिंसिपल एज्यूम कर लेते हैं अपना 16 यूनिट, ठीक है, तो simple interest क्या आ जाएगा आपका, simple interest क्या आ जाएगा आपका 1 यूनिट, ठीक है। अमाउंट क्या है आपका, अमाउंट आ जाएगा आपका 17 यूनिट्स, ठीक है। और इसमें टाइम पीरियड क्या दे रखा है, टाइम पीरियड आपका 3 3 5 मंथ्स के इक्विवेलेंट है। तो ये देखिए प्रिंसिपल है आपके पास 16 एंड अमाउंट है आपके पास 17, ठीक है। और आपको क्या निकालना है, अगर देखिए अगर आपके पास प्रिंसिपल आपके पास होता 16 यूनिट्स एंड अमाउंट आपको दे रखा होता 17 units and for a time period of 3 years, तो क्या होता, देखिए तो 1 ईयर का है। अगर प्रिंसिपल आप अगर सपोज टाइम पीरियड 2 इयर्स दिया होता, इस केस में आपका प्रिंसिपल हो जाता 16 का स्क्वायर। अगर टाइम पीरियड यहाँ पे 3 इयर्स they रखा है तो क्या आ जाएगा यहाँ पे प्रिंसिपल आपका 16 क्यूब, और अमाउंट क्या दे रखा है आपको, अमाउंट आपका होगा 17 क्यूब के इक्विवेलेंट, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस देख सकते हैं आप। देखिए इसमें आपको इसे सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो 17 क्यूब माइनस क्या आ जाएगा, देखिए पूरा पूरा कैलकुलेट मत कीजिए, 17 का स्क्वायर पता है आपको, 17 माइनस 16 इंटू 17 स्क्वायर प्लस 16 स्क्वायर, ठीक है। आगे क्या आता है, a minus b into a minus b into a square b square a square plus b square plus a b, ये क्या आ जाएगा, ये तो 1 हो जाएगा। आगे क्या करेंगे देखिए 289 प्लस 256, 289 प्लस 256, 289 प्लस 16 का स्क्वायर क्या आ जाएगा, 256 माइनस 16 इंटू 17 क्या आ जाएगा, 16 इंटू 16 256, 256 में 17 और आप ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 256 प्लस 17 270 273। क्या आएगा देखिए 289 प्लस 256, इन दोनों को ऐड करेंगे फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे। आप पूरा अगर सम निकालते हैं तो 200 प्लस 200 400 और 80 प्लस 50, 80 प्लस 50 कितना होता है 140, 340 आ गया। और लास्ट में देखिए 9 प्लस 6 15, तो 355 माइनस माइनस 273। अब देखिए अगर आपको फास्ट थोड़ा सा कैलकुलेट करना है तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे 355 है और here you have 273, 300 में से 200 सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, कितना आया 100। और देखिए इसके लास्ट के दो डिजिट हैं जो इससे ग्रेटर है, 73 में से अगर आप 55 सब्ट्रैक्ट कर देते हैं कितना आएगा 18, तो 100 में 18 सब्ट्रैक्ट करिए, 72 is right answer.
और यहाँ पे 70 नहीं आएगा, 5 था यहाँ पे, सॉरी 372 आएगा, 372 नहीं है, 372 आएगा आपका। क्या 372 आ रहा है आपका compound interest when you have principal as 16 units। और आपको इस केस में प्रिंसिपल दे कितना रखा है, 8192 यूनिट्स के इक्विवेलेंट दे रखा है। तो 16 यूनिट को अगर आप 8192 के इक्वल लेते हैं और आपका जो compound interest आ रहा है 372 यूनिट्स आ रहा है, या आप इससे भी कर सकते हैं। इस देखिए 372 में ये किससे डिविजिबल है, ये 6 से डिविजिबल है, 4 से डिविजिबल है एंड 2 से भी डिविजिबल है। तो जो भी आपका आंसर होगा 6 से डिविजिबल होगा, 3 से भी डिविजिबल होगा। देखिए 3 7 10 एंड 2 12, देखते हैं। देखिए तो जो भी आपका आंसर होगा 3 से डिविजिबल होगा और 6 से भी डिविजिबल होगा। तो आपका देखिए ये वाला ऑप्शन जो है, ये जो ऑप्शन है आपका, suppose let's say B option की बात करता हूँ, इसमें 7 + 8 + 4 12, 3 से डिविजिबल है, ठीक है। और ये लास्ट 2 डिजिट अगर किसी भी नंबर के 4 से डिविजिबल होते हैं then it the number is divisible by 4। 6 से देख लेते हैं, देखिए 6 2 12, 6 9 54, this number is divisible by all the 3, बाकी मैं कैलकुलेट नहीं करूंगा, ठीक है। अच्छा, आपके मन में चल रहा होगा और भी ऑप्शंस हैं, एक बार चेक कर लेते हैं, रुक जाइए। देखिए ये वाला जो ऑप्शन है 4 से डिविजिबल नहीं होगा, I won't consider this, okay. ये ऑप्शन देखिए 4 से डिविजिबल है, अगर मैं 6 से डिवाइड करता हूं तो कितना आ रहा है, 6 6 1 6 2 12, 24 है डिविजिबल, एंड 3 से 4, 4 और 1 5, 5 और 6 11, 3 से डिविजिबल नहीं है। और ये वाला ऑप्शन अगर मैं चेक करता हूँ 1 6 3 4, पहले 3 से देखते हैं डिविजिबल है कि नहीं, 4 से ही डिविजिबल नहीं है, खत्म। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा 1740। No need of just finding the exact value of 1 unit, okay. This is how you can solve in exams also. If you are able to solve like this at the exam time, then you have practiced a lot and your brain is working really fine.